नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, हाल ही में भारत के दोस्त इजराइल ने अपने आयरन बीम नाम के जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन है उनको एक यूएवी के खिलाफ टेस्ट किया था और इसके बाद 13 अप्रैल को यूएस की नेवी ने बताया कि उन्होंने भी अपने जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स है उनको हाल ही में टेस्ट किया था। तो इससे जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स है उनकी जो रेस है वो और ज़्यादा तेज हो जाती है और साथ ही साथ जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है तो ये भविष्य के हथियार होंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा लो कॉस्ट और साथ में जो बड़े एडवांटेज है उनके साथ में आएंगे। और अभी के लिए अगर आप डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को देखते हैं तो इनको रोकना आप कह सकते हैं कि असंभव सा ही है। तो इसी सब के बाद जो हमारी DRDO है तो उनकी जो चैफ यानी कि centre for high energy system and science, तो इन्होंने एक आरएफआई को जारी किया है जिसमें जो हमारी DRDO है वो एक यूएवी को यहाँ पर एक्वायर करने वाली है और इस यूएवी का जो इस्तेमाल है वो DRDO अपने डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम के खिलाफ में करेगी और इस टेस्ट को आप इजराइल के द्वारा कंडक्ट किए टेस्ट के समान भी मान सकते हैं। तो अगर आप डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को देखते हैं तो DRDO इसमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बड़े स्केल के ऊपर काम कर रही है, जिसमें DRDO 5 किलोवाट, 10 किलोवाट, 20 किलोवाट, 50 किलोवाट और साथ में जो 100 किलोवाट के डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको पहले ही तैयार कर चुकी है। और DRDO के कुछ मेन प्रोजेक्ट है जो कि पब्लिक डोमेन में है, जिन्हें हम सब दुर्गा टू, आदित्य और साथ में काली जैसे नामों से जानते हैं। बाकी इसके बाद अगर आप DRDO के डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम के बारे में बात करते हैं तो ना तो उनके बारे में ढंग से पब्लिक डोमेन में जो स्पेसिफिकेशंस है वे मौजूद है, ना ही उनके बारे में ज़्यादा जो जानकारी है वो पब्लिक डोमेन में है, क्योंकि DRDO अपने जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको काफ़ी ज़्यादा सीक्रेट तरीके से बना रही है। तो जब DRDO इस टेस्ट को कंडक्ट करेगी तो इस टेस्ट के दौरान जो अलग-अलग पैरामीटर्स है उनको अचीव करने की कोशिश की जाएगी, साथ में जो डाटा है उसको भी एनालाइज किया जाएगा कि कैसे हम भविष्य में जो बड़े प्रोजेक्टाइल या फिर ऑब्जेक्ट है उनको डिस्ट्रॉय करने के लिए कितने powerful direct energy weapon system को बना सकते हैं। तो अगर आप पास्ट की बात करते हैं तो DRDO पास्ट में काफ़ी सारे जो डेव्स है उनके टेस्ट कर चुकी है और इन टेस्ट में जो हमारे डेव्स है उनको यूएवी, क्रूज मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइलों के खिलाफ टेस्ट किया जा चुका है। तो भविष्य के लिए अगर आप DRDO के प्लान को देखते हैं तो उन्होंने जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स है उनको मेक वन कैटेगरी में डाला है, यानी कि भविष्य में जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम को तैयार किया जाएगा तो उनके जो प्रोटोटाइप है उनको बनाने का 70% जो खर्चा है वो भारत की सरकार देगी और इसके बाद बाकी का जो 30% खर्च है वो खुद इंडस्ट्री को उठाना पड़ेगा। तो DRDO ने इस मेक वन कैटेगरी में 300 किलोवाट के जो हाई पावर के डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको बनाने का प्लान बनाया है। साथ में DRDO इसके बाद 500 किलोवाट के जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उनको भी बनाएगी। तो इससे पहले DRDO लैंड, एयर और साथ में जो नेवल वेरिएंट है उनको बना रही है ताकि भारत की जो तीनों सेनाएं हैं वे आने वाले समय में डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम से लैस हो सके। तो लैंड वेरिएंट हम कहीं तैयार कर चुके हैं और इसके बाद प्रोजेक्ट 18 क्लास के जो डिस्ट्रॉयर होंगे और साथ में हमारे जो एम का फाइटर जेट होंगे तो इनमें आपको एयर और साथ में जो नेवल वेरिएंट है वो देखने को मिलेंगे। तो DRDO ने जो आरएफआई को जारी किया है तो उसमें उन्होंने यूएवी के लिए जो डायमेंशंस मांगे हैं तो उन्हें देख करके लगता है कि DRDO यहाँ पर 100 किलोवाट से लेकर के 150 किलोवाट का जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम है उसको टेस्ट करेगी। तो हम पहले ही 100 किलोवाट का जो आदित्य डेव्स है उसे बना चुके हैं, तो हो सकता है कि उसके अपग्रेडेड वेरिएंट जो कि लगभग 150 किलोवाट तक का डायरेक्ट एनर्जी वेपन सिस्टम हो सकता है उसको यहाँ पर टेस्ट किया जाए। तो दोस्तों अगर जैसे ही ये टेस्ट कंडक्ट किया जाता है और बाद में कोई भी जानकारी पब्लिक डोमेन में आती है तो मैं वीडियो बना करके आप सबको बता दूंगा। तो बाकी तो इस सब के ऊपर आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि आपको और ऐसे ही जो वीडियो सभी मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा, अब तो होना है वही जो बनाए जाना।